याईरी टीवी पेसें लोग सबस चुनाओं के छे चरण समाप्थ हो गए हैं और एक चरण शेश रह गया है लेकिन आखरे चरण में वोटिंग को लेकर सुप्रिम कोट में डाली गई याचिका खारिज हो गई है रमजान को लेकर मद्दान के समय में परिवर्तन करने संबंदी याचिका सुप्रिम कोट में खारिज हो गई है पीम नरेंद्र मोदी ने मध्य प्रदेश के रतलाम में चिनावी जनसभा को संबोधित करते हुए कॉंग्रिस के वरिष्ट नेता दिगविजय सिंग कर जम कर हमले बोले जब देश लोककंत्र का पर मना रहा है अपने प्रतिनिधी चुन रहा है तब दिगई राजा ने वोट डालने की भी ज़रूरत नहीं समझी लोकसभद चिनाव के छटे चेलंड में पश्चिम बंगाल के बांकुरा में मद्दान के दोरान हुए हिंसा के मामले में चिनाव आयोग ने कड़ी कारवाई की है आयोग ने बांकुरा के डियम को हटा दिया है डियू के दौलत राम कॉलेज की एसोसियेट प्रोफेसर को बतोर सूचना अधिकारी समय से सूचना ना देना महंगा पड़ा केंद्री सूचना आयोग ने उनकी लापरवाही के लिए 5,000 रुपए का जुर्माना लगाया है नई दिल्ली रेलवे स्टेशन परिसर में सुगम यातायात विवस्था के लिए रेलवे ने नई योजना बनाई है यहां यात्रियों को छोड़ने और ले जाने वाली गाड़ियों को 7 मिनट तक ही परिसर में रहने की इजाजत होगी लोगतंत्र में अभिवक्ती की आजादी क्या होती है इसका अनुभाव एक प्रोफेसर ने साल 2012 में सोशल मीडिया पर टी-मसी और ममतब एनरजी से संबंदित काटून शेयर करते वक्त किया था इसके लिए कॉलकता के प्रोफेसर को ना सरफ जेल जाना पड़ा था बलकि टी-मसी का हमला भी जेलना पड़ा था जिसके बाद यूती ने अपनी गिरफतारी के विरुद सुप्रेम कोट का दरवजा खटखटाया था और मामली पर स्कल सुनवाई होगी दिल्ली से सटी हरियाणा की परिदाबाद लोगसवा सीप पर तथा कतित बूठ कैप्चरिंग मामले में एक पोलिंग एजेंट को गिरफतार कर लिया गया है जारखंड हाई कोट के जस्टिस डियन पटेल दिल्ली हाई कोट के नए चीफ जस्टिस होंगे वर्तबान मुख नियाए धीश राजेंदर मैनन अगले महीने जून में रिटायर्ड होंगे नौइडा एलेक्ट्रोनिक सिटी से मोहन नगर तक मेट्रो फेस तीन के पास स्टेशनों की लोकेशन फाइनल हो गई है रैपिट रेल कॉरिडोर से जोडने के कारण सिर्फ वसंदरा सेक्टर दो स्टेशन की लोकेशन तै होना बाकी है देश में पेट्रोल डीजल के दाम सोमवार को लगातार पास्वे दिन घट गए हैं जिसे पेट्रोल धाई महीने और डीजल करीब तीन महीने के लिच्रस तर पर आ गया है दिल्ली में पेट्रोल तीस पैसे और डीजल तेरा पैसे सस्ता हो गया है यह है डी आइडी में खबरे आप तर इंतजार कीजिए कल तर